कभी भी एग्जाम के लिए पढ़ाई मत करो, हमेशा पढ़ो तो civil engineering को पढ़ जाओ।
हाँ।
तो इतने सारे के लिए अलग अलग तैयारी नहीं कर सकोगे ना। तीनों ए जे ई लेवल के एग्जाम है, तीनों ऑब्जेक्टिव के एग्जाम्स आएंगे, एक सब्जेक्ट मामूली से प्राइस में।
हाँ। बिल्कुल। हाँ। Hello friend, welcome back to my YouTube channel YourSonu. तो दोस्तों आज हमारे साथ दानिश सर हैं। इन्होंने गेट 2022 और गेट 2023 क्वालिफाई किए हैं तथा इसके साथ साथ एक अच्छे टीचर भी हैं। पॉलिटेक्निक सेमेस्टर के बच्चों को तैयारी करवाते हैं और इसके साथ साथ एसएससी जेई हो तथा अदर स्टेट एई जेई हो, चाहे Competitve Exam हो, टेक्निकल से रिलेटेड, उन सभी बच्चों को तैयारी करवाते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, जिनका नाम है dAd Sir. तो चलिए इनसे बात करते हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Sonu, thank you very much.
Sir आप अपने बारे में बताइएगा हमारे एस्पिरेंट्स को।
अ, मेरा नाम दबीर अनवर दानिश है। हम बीटेक civil engineering से करके फिर M.Tech Structure Engineering में कंप्लीट किए थे 2017 में।
हाँ सर।
उसके बाद से हम Government Polytechnic Kishanganj में पढ़ा रहे हैं, आप जानते हैं, और अभी तक वहाँ कंटिन्यू पढ़ा ही रहे हैं फुल टाइम में।
हाँ। हाँ।
और साथ में पार्ट टाइम में आप दो, 2020 में जब कोविड आया था तो अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किए थे, तो dAd Sir के नाम से ही स्टार्ट किए थे।
हाँ।
कि पहले हम क्या करते थे, जैसे 2020 के पहले हम सिर्फ ऑफलाइन पढ़ाते थे कॉलेज में जाके, एज अ जॉब उसको ले रहे थे।
हाँ। हाँ सर। ठीक है।
कोविड जब से आया उस समय से ही हम अपना आपको पहले भी बता चुके हैं एक वीडियोस में कि हम यूट्यूब पे आने का डिसीजन लिए थे और धीरे-धीरे स्टार्ट किए।
हाँ। हाँ। हाँ।
बहुत सारे सब्जेक्ट्स हम यूट्यूब पे पढ़ाए हुए हैं जो आप लोग देखते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
उसके बाद अब हम एक सीरियस एक अटेम्प्ट लिए हैं, प्रोफेशनल अटेम्प्ट इसको कह सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल थोड़ा सा अगर उसको देखते हुए कि जो भी हम लोग अपनी जैसे कंपनी हम सेटअप किए, कुछ दिन पहले भी हम उसका अनाउंस किए थे यूट्यूब पे, dAd Sir को हम एक यूट्यूब चैनल से एक माइक्रो कंपनी बना दिए हैं।
हाँ। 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 जी।
अब उसको माइक्रो कंपनी बनाया, उसका टारगेट क्या था, तो टारगेट यही था कि जो भी स्टूडेंट अभी जैसे ऑफलाइन जो नहीं पढ़ पा रहे, बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करते थे कि सर हम किशनगंज आके आपसे ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं, अब हम यहाँ नहीं पढ़ा सकते हैं या दो चार स्टूडेंट अगर आ भी जाते हैं तो हम नहीं कर सकते हैं।
हाँ। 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 जी।
तो मेरा एक टारगेट था कि जैसे कि अब इंडिया में अभी जैसे सबसे हॉट टॉपिक इस तरह के लाइन में क्या चल रहा है, फिजिक्स वाला, तो उसमें हम लोगों को एक होप एक तरह से कह सकते हैं कि ऐसा मिला कि हम लोग कोर्स भी नहीं बेचना चाहते थे कभी भी, कि वो सेलर वैसा नहीं बनना है कि हम लोग कोर्स बेच रहे हैं, हमसे कोर्स ले लीजिए।
हाँ, फिजिक्स वाला चल रहा है। हाँ। हाँ। हाँ।
तो लगा कि यार एक छोटा-छोटा अटेम्प्ट लेकर के कुछ किया जा सकता है।
बिल्कुल सर।
तो मेरा हमेशा से, जो हम आपको अभी इंटरव्यू में भी यही बताए कि कभी भी एग्जाम के लिए पढ़ाई मत करो, हमेशा पढ़ो तो civil engineering को पढ़ जाओ।
हाँ। हाँ।
हम क्योंकि सिविल इंजीनियर है तो हम civil engineering के रेस्पेक्ट में ही आदत हो जाती है बात करने की।
हाँ, हाँ। बात कर बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जिस भी आप डिपार्टमेंट में हैं सब्जेक्ट वाइज पढ़ते चले जाओ, जब सारा सब्जेक्ट आने लग जाएगा उसके बाद जैसे चार फॉर्म भरे हैं अलग अलग, बहुत सारे एक स्टूडेंट फ़ोन किया था कि सर वो आरआरबी जेई भी देना चाह रहा है, एसएससी जेई भी दे रहा है, और अभी जब बीटीएससी निकला तो अब उसको बीटीएससी का भी चिंता हो रहा है।
हाँ। हम्म। हाँ। एसएससी भी देना चाह रहा है, वो भी देना चाह रहा है। हाँ।
तो इतने सारे के लिए अलग अलग तैयारी नहीं कर सकोगे ना। तीनों ए जेई लेवल के एग्जाम है, तीनों ऑब्जेक्टिव के एग्जाम्स आएंगे, तीनों को वन लाइनर और कॉन्सेप्चुअल उसकी पढ़ाई कर जाइए।
हाँ। हाँ।
तो ये चीज़ को हम ध्यान में रखते हुए हम एक कोशिश लिए कि हम कभी भी कोई एग्ज़ाम के लिए कोशिश करेंगे कि कभी ना पढ़ाएं, हम हमेशा पढ़ाएंगे।
हाँ।
हम हमेशा से एक सिविल इंजीनियर हैं, हम हमेशा से civil engineering ही पढ़ाएंगे।
हाँ।
तो हम अभी अपने अब जैसे इसको कंपनी बना दी है dAd Sir को, तो मेरा वेबसाइट है W W W dot dad sir dot com, तो बहुत सिंपल सा वेबसाइट है।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो हम इसमें क्या किए कि अब हम सब्जेक्ट वाइज कोर्स लॉन्च कर रहे हैं।
हाँ।
एक सब्जेक्ट मामूली से प्राइस में जो भी अफोर्डेबल हो पाएगा वो बहुत सारे एक्सपेंसेस और सबको ध्यान में रखते हुए वो डिसाइड करेंगे।
हाँ। हम्म।
अभी तक हम लोग शायद इनिशियली डिसाइड किए टू नाइन्टी नाइन पर सब्जेक्ट।
पर सब्जेक्ट।
अब ऐसे ऐसे जैसे मेरा ही अब एग्जांपल ले लीजिए, हमको आरसीसी स्टील और स्ट्रक्चर की कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी कभी भी, तो हम बाकी चार सब्जेक्ट पढ़ के एग्जाम निकाल सकते हैं, तो हम क्यों कहीं दस हज़ार रुपया दें ऑनलाइन में या पाँच हज़ार ही दें।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
तो हम तीन सौ तीन सौ करके अगर हम चार सब्जेक्ट ले लेते हैं तो मेरा काम हो जाएगा।
हाँ।
लेकिन ऐसा इंडिया में अभी तक बड़े लेवल पे कहीं नहीं चल रहा है कि एक सब्जेक्ट लीजिए और वो आपको साउथ के भी स्टूडेंट मेरा वीडियो देखते हैं, नॉर्थ के भी स्टूडेंट देखते हैं, लैंग्वेज बैरियर भी है बहुत लोगों के साथ, बहुत लोगों के साथ लोकेशन का बैरियर है, लोग आके कहीं नहीं पढ़ सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल सर। हाँ।
तो हमको फिर ये आइडिया आया, बहुत सारे स्टूडेंट को वो दुबई से एक ओमान से एक मैसेज आया था कि वो पढ़ना चाहता है लेकिन वो जॉब कर रहा है, अब वो जॉब कर रहा है क्योंकि उसकी मजबूरी है।
बिल्कुल। हाँ। हाँ।
तो ये सबको ध्यान में रखते हुए हम एक एक सब्जेक्ट वाइज कोर्स लॉन्च करने का डिसीजन लिए।
पर सब्जेक्ट वाइज आप कोर्स लॉन्च किए हैं।
टू नाइन्टी नाइन है, किसी में ज़्यादा किसी में कम हो सकता है।
हाँ, और इस ये बेटर इसलिए भी है कि अगर किसी स्टूडेंट का कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट कमज़ोर होगा और वो लेना चाहेगा तो वो ले पाता है, और अदर कोचिंग का अगर लेता है तो उसको पूरा पैकेज लेना पड़ता है।
हाँ बिल्कुल, वो है, बहुत सारे हैं जो पैकेज लिए हुए हैं मगर सेटिस्फाइड इसलिए नहीं है क्योंकि उसका कोई एक पार्टिकुलर टीचर का टोन पसंद नहीं आता है या पढ़ाने का तरीका नहीं पसंद आता है।
हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल टोन हो या वे ऑफ टीचिंग नहीं पसंद आता।
हाँ, वो जो नोट्स लिखा रहे हैं वो नोट्स सिर्फ लिखाते चले जा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ।
या कॉलेज गोइंग स्टूडेंट ही है, उनके कॉलेज में चार सब्जेक्ट की पढ़ाई बहुत अच्छी हो रही है, एक सब्जेक्ट में वीक है, तो उसका सॉल्यूशन हम बनने के लिए सोचे कि हम बन जाते हैं।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। हाँ।
ठीक है, फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है ये चीज़, लेकिन क्या है ना कि एटलीस्ट एक एफर्ट है।
हाँ। हाँ।
तो लगा कि इसको कर देते हैं पर सब्जेक्ट करके। अब वो भी हम अकेले हैं तो खुद ही रिकॉर्ड करना है उसको पूरा, तो एडिट में तो खैर बहुत ज़्यादा नहीं होता है क्योंकि वो एक शॉट में जैसे डेढ़ घंटे, एक घंटे में, सवा घंटे में एक घंटे का वीडियो बन जाता है।
खुद एडिट करना है, खुद ही अपलोड करना है। हाँ। हाँ। बन जाता है।
तो पहले स्टार्टिंग में बहुत एडिट वगैरह लगता था, तो ये सारा टाइम मैनेजमेंट करने में इसलिए धीरे धीरे करके अभी फुल फ्लेज्ड हम नहीं लॉन्च किए हैं।
हाँ।
तो अभी हम आरसीसी और हाईवे इन दोनों को लॉन्च कर दिए हैं एक जून को।
हाँ।
आगे जैसे जैसे हम रिकॉर्डिंग करेंगे वैसे वैसे करके हम उसको लॉन्च करते रहेंगे।
सर, सर जो स्टूडेंट free of cost आपसे पढ़ना चाहेगा वो कहाँ आपसे पढ़ सकता है?
पढ़ सकता है, यूट्यूब चैनल है dAd Sir का, उस पर अभी वीडियोज़ नहीं आ रहे हैं।
हाँ।
हम स्टार्ट किए थे बीच में मैराथन्स डालना, हम तीन सब्जेक्ट का मैराथन डाल चुके हैं।
हाँ। हाँ।
अब हम जैसे ही अभी ये हाईवे और आरसीसी का रिकॉर्डिंग करके थोड़ा free होंगे तो हमको हार्डली दो दिन की रिक्वायरमेंट होती है एक सात आठ घंटे का वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो दो दिन, अब वैसे भी समर वेकेशन आने वाला है, तो इस समर वेकेशन में आप उम्मीद कीजिए कि हम आपको चार से पाँच सब्जेक्ट्स के आपको महा मैराथन जो है प्रोवाइड कर देंगे।
हाँ। मेरा तो अगर आप free of cost पढ़ना चाहते हैं सर से तो आपको।
इनके चैनल यूट्यूब चैनल मेंशन रहेगा, यहाँ से आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं और आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप पेड कोर्स पर सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। तो कैसा लगा ये ओवरऑल इंटरव्यू? अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।